Akhilesh Yadav के नए अभियान का सूत्र आक्रामकता है। ऐसा लग रहा है जैसे वो कार्यकर्ताओं से जोश के साथ जगने को कह रहे हो। आज Akhilesh Yadav ने कई पुरानी कहावतों का जिक्र किया और ऐसा करके सरकार पर चुभने वाले छायावादी हमले की झड़ी लगा दी। पलटवार में भाजपा के दिग्गज सामने आए। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने तो यहां तक कह दिया कि सौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली।
लोक जागरण यात्रा इसलिए कि इससे लोगों को जोड़ा जाए, माताएं, बहनें, पुरुष, नौजवान सबको जोड़ने का काम करेंगे।
चौबीस का चुनाव भले अभी दूर है, लेकिन चुनावी सियासत का रंग कोने कोने में बिखर रहा है। Akhilesh Yadav के बयान बता रहे हैं कि उनका अभियान धीरे धीरे और आक्रामक होगा।
याद होगा चंदौली का चुनाव, जिन्होंने अपने व्हाट्सएप टीवी पर देखा होगा, उन्होंने भी फिर वही किया जो किन्नर करते हैं। उन्होंने पुलिस का डंडा खींचा, अपने कपड़े उतारे और पुलिस को दौड़ा दौड़ा करके उन्होंने अपना रिजल्ट अपने पक्ष में करा लिया। हालांकि वो बात मुझे मंच पे नहीं कहनी चाहिए, लेकिन कहावत तो किसी कारण बनी होगी। तो हमें एक पुरानी कहावत याद आ गई, पता नहीं BJP किस रूप में इस बात को लेगी कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते।
युद्ध के आगाज से पहले आक्रमण शब्द की बार बार हुंकार सुनाई पड़ना आम बात है, लेकिन Samajwadi Party का महीनों पहले से आर पार वाली भाषा का इस्तेमाल शुरू कर देना एक बड़ा संकेत देने को काफी है।
हम लोगों की अच्छाई कम चलती है, बुराई ज्यादा चलती है। कभी आपने अच्छाई हम लोगों की देखी टीवी पर? पता नहीं क्या है इस टीवी चैनल में कि हम लोगों की अच्छाई नहीं जाती है। अगर कोई गलती कर दें तो वो दिन भर चलेगा। तो कम से कम हम समाजवादियों को टीवी पर रहने के लिए कुछ गलती करनी चाहिए।
Akhilesh Yadav कार्यकर्ताओं से सिर्फ पूरी तरह से कमर कसकर तैयार होने को ही नहीं कह रहे, साथ ही ये भी दोहरा रहे हैं कि लड़ाई अलग अलग मोर्चे पर एक एक कर लड़नी है और इसमें एक मोर्चा वैचारिक मैदान का भी है।
यूनिवर्सिटियों में एक ही रंग, एक ही विचारधारा के लोगों को बैठा करके नौकरियों पर हमला हो रहा है। इन सब चीजों से मुकाबले के लिए, जनता को जागरूक करने के लिए Samajwadi Party का इसी तरह के कार्यक्रम लगातार चलते रहेंगे।
Akhilesh Yadav ने कार्यकर्ताओं के बीच साफ कर दिया कि जीत के लिए उन्हें गांव-गांव जाकर ऐसे ही प्रशिक्षण शिविर को हर जगह आयोजित करना होगा, जिससे लोगों में राजनीतिक जागरूकता आए और उनके बीच पार्टी की विचारधारा का प्रसार हो पाए।
लोक जागरण प्रशिक्षण शिविर इसी तरह से Samajwadi Party की कोशिश होगी पूरे प्रदेश में चलाएं, जिससे आने वाले समय में जो चुनौतियां हैं समाज के सामने, देश के सामने और प्रदेश के सामने, उन चुनौतियों के बारे में पार्टी के कार्यकर्ता गांव-गांव जाएं, जनता तक पहुंचाने का काम करें।
एक तरफ Samajwadi Party का यात्रा अभियान है तो दूसरी ओर भाजपा के चुभते हुए तीर। भाजपा के दिग्गजों ने अखिलेश पर पूरे दिन में कई हमले बोले। पार्टी ने कहा कि सपा के अंदर बौखलाहट है क्योंकि आम लोग उसे तवज्जो नहीं दे रहे।
सरकार में होने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और नेता पूरे देश में जहां जनता के बीच में हैं, जहां लोगों के द्वारे द्वारे जाते हैं, गांव गली गलियारे में जाते हैं, वहीं दूसरे तरफ Samajwadi Party, कांग्रेस और बहुजन समाज पार्टी के लोग विपक्ष में होने के बाद भी ए सी का आनंद लेते हैं, क्योंकि ये लोग जब सरकारों में रहे तो भ्रष्टाचार करके अकूत संपत्ति कमाए।
साफ है कि Akhilesh Yadav के यात्रा दांव का चुनावी रूट हर सियासी गलियारे की हलचल को अभी और तेज करने वाला है। ABP Ganga के लिए Lakhimpur Kheri से विवेक त्रिपाठी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।